नमाजकर दोस्तों मैं स्ट्रोलेजर रजेश का लिया हार्दिक स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूटीब चैनल अक्षी तैस्टो मास्टर में मेरे वरिशब लगन वाले दोस्तों कैसे होगी दोस्तों यह वीडियो आपकी लगन पर अधारीत है आपकी जनम कुणली के प्रथम स्थान पर अगर दो का अंक लिखा हुआ है तो समझें आपका लगन वरिशब है तथा यह वीडियो आपके लिए है मेरे वरिशब लगन वाले दोस्तों आपके लिए अक्तूबर मा काफी शुब और महद तो पुरन रहेगा 23 अक्तूबर को करम फलदाता शनी देव मारगी होकर आपको दिपावली का तोहफा देंगे इसलिए 24 अक्तूबर की दिपावली आपके लिए खास रहने वाली है आपकी लगन के लिए शनी दो शुब भावो भाग्या और करम भाव का स्वामी है इसलिए आपकी लगन के लिए शनी योग कारक ग्रह है प्रन्तों पिछले समय से शनी आपकी लगन के भाग्या स्थान पर वक्री वस्ता में गोजरस्त है इसलिए भाग्या एम करम के सुख एम सैयोग में कमी महसूस हो रही है गुरू की आपकी लगन पर बहुत उत्तम स्थिती होते हुए भी वह शुबफल और लाब नहीं मिल रहे हैं जो की मिलने चाहिए क्योंकि शनी की वकर द्रिष्टी गुरू के साथ लाब स्थान को भी परवावित कर रही है दोस्तो इसलिए शनी का मारगी होना आपकी लगन पर बहुत महत पुरन परवाव डालेगा इसके अलावा अक्तूबर मा में चार ग्रहों मंगल, सूर्य, शुकर और बुद्ध का राशी प्रवरतन है देखते हैं इन ग्रहों का राशी प्रवरतन आपकी लगन पर क्या प्रवाव डालेगा शुरुवात करते हैं अक्तूबर मा में सबसे पहले राशी प्रवरतन करने वले ग्रहों मंगल से दोस्तो 16 अक्तूबर तक मंगल आपकी लगन पर ही संचार करेगा उर्जा कार्क मंगल का लगन पर परवाव आपके जोश और उर्जा शक्ति में व्रिदी करेगा मंगल जनित उर्जा आपको जीवन में आगे बढ़ने तथा कुछ नया करने के लिए उत्साहित और प्रेरित करेगी आप काफी उत्साहित दिखाई देंगे उर्जा की अधिक्ता आपके सवाव में क्रोध का भाव भी पैदा करेगी अपने क्रोध पर नियंत्रन रखे उर्जा की अधिक्ता का कार्या वैपार में लाब मिलेगा गुरू और मंगल दोनों की सप्तम बापर द्रिष्टी वैपार के स्वंद में काफी स्क्रातमक है वैपारी दोस्तों की आये में विशेश वरिदी देखने को मिल सकती है लगन से मंगल की चतुर्थ सप्तम और अश्ठम बापर द्रिष्टी जीवन साथी के सुक, सने, स्वास्त और सवापर वपरीत प्रवाव डाल सकती है जोस्तों इसलिए 16 अक्तुबर तक जीवन साथी के साथ सवंदों में सने एं मदुर्था में किसी भी परकार की कोई कमी ना करें तालमेल बनाए रखें 16 अक्तुबर को मंगल राशी प्रवर्थन कर दित्य भाव में प प्रवर्थन चार आपकी वानी में कठोरता हैं करूरता का बाव पैदा करेंगा 16 अक्तुबर के वाद वानी का सोच विचार कर परयोग करें आवेश और जल्दवाजी में आकर वानी के द्वारा कूवचन और कठूवचन का परयोग परेशानी पैदा कर सकता है इससे एक पूबर तक सूर्या पंचमबाव में पंचमबाव के स्वामी बुद्ध और लगन स्वामी शुक्र के साथ संचार करेंगा इन ग्रेहों के परवाब से पंचमबाव की स्थिति बहुत शुब और मजबूत बनी हुई है पंचमबाव में लक्षिमी विश्नु संयोग के उन पर गुरू की दृष्टी सोनने पर सुहाग्य जैसा कार्या कर रही है। पूरण क्रिपया प्रापत हो रही है। बुद्धी सबंदित कार्यों से दनलाव के अबसर पैदा होंगे। स्तारा क्टूबर को सुर्यावी राशी प्रवर्तन कर छटे बाव और अपनी नीच राशी में परवेश कर जाएगा। लगन से छटे बाव पर नीच सुर्या के बहुत अच्छे परिनाम देखने को मिलेंगे। शत्रों पर आपका नियंतरन बना रहेगा। आपके परवाव में व्रिदी होगी। प्रंतु घर प्रवार के सदस्यों के साथ सबंदों में मदूर्ता बनाई रखें। खास कर माता जी के साथ। सूर्या आपकी लगन के लिए चत्वर्त बाव का स्वामी भी है। इसलिए भूमी भवन और वाहन के सवंद में कोई क्रेह विक्रिया करना है तो 17 अक्तूबर के बाद महत्त पुर्ण दस्तावेजों की अच्छी तरह जाच परताल के बाद ही कोई कदम आगे बढ़ाएं। क्योंकि सूर्य शत्रूग रहू राहू के तू और शनी के प्रवाव शेत्र में भी है। इसलिए स्तर्क रहना भी बहुत वश्चक रहेगा। दूस्त अक्तूबर मां में तीसरा राशी प्रवर्तन है लगन स्वामी शुकर का। अठारा क्तूबर तक शुकर पंचम बाव और अपनी नीच राशी में संचार करेगा। पंचम बाव पर शुकर नीच भंगरायों का निर्मान कर रहा है। इसलिए शुकर के शुब फल देखने को मिलेंगे। लगन स्वामी पर गुरू की द्रिष्टी शुकर की शुकता और मजबूती में वरिदी कर रही है। इससे आप श्रीरिक और मांसी गुरूप से स्वस्त मजबूत और परसंता की अनबूती करेंगे। पंचम बाव पर शुकर और बूत का युतियोग संतान, शेतर, प्रेमियों और निवेश कारियों के लिए भी बहुत उत्तम है। शुकर की स्थिति विद्यार्थियों को क्रेटी बनाएगी, क्रेटीविटी के शेतर में विद्यार्थी बहुत अच्छा कार्या करेंगे। प्रेमियों को भी शुकर की शुपता का लाब मिलेगा। प्रे सबंदों में मित्रों का सुख्ख्यम से योग भी प्रापत होगा मित्र आपको सहता करने के लिए तत्पर रहेंगे दूसो पंचमब आपर मित्र ग्रहों शुक्करायम बुद्ध के युदियोग से संतान सुख्ख में वृदि होगी इस अवदी में संतान शेत्र से कोई प्रापत होंगे शुक्कर बुद्ध पर गुरू की दृष्टी संतान के माद्यम से दनलाव के योग बनाएगी किसी भी परकार के निवेश कारियों और शेयर वजार से जुड़े दोस्तों के लिए विग्रह गुच्रियस्ति थी बहुत उत्तम है निवेश कारियों से ला अधिक लापर्द रहेगा क्योंकि 23 अक्तूबर को गुरू के साथ लाप स्थानवी शनी की वकर द्रिश्टी से मुक्त हो जाएगा आए हैं लाप में व्रिदी के अफसर पैदा होंगे दोस्तों 18 अक्तूबर को शुकर भी राशी प्रवर्तन कर चटे बाब और अपनी ही चटेवापर ही संचार बहुत उत्तम है लगन का सवामी अपनी ही राशी में संचार करेगा लगन को मजबूत्ती मिलेगी दो तो लगन सवामी की यह स्थिती रोग रिन और शत्रों से मुक्ती दिलाएगी रिन से सबंदीत कोई उल्जे हुए मामले हैं तो वह मामले भी जराएंगे कुल मिलाकर पूरन माशुकर का संचार उत्तम बना रहेगा अक्तूबर मा में अंतिम राशी प्रवरतन है बुद्ध का आपकी लगन के लिए बुद्ध बहुत महत्त पुरन ग्रया है क्योंकि आपकी लगन के लिए बुद्ध धन और संतान बाब का स्वामी है 26 सक्तूबर तक बुद्ध पंचब बाब में अपने ही बाब में संचार करेगा बुद्ध की यैस्तिती बहुत उत्तम बनी हुई है 26 सक्तूबर तक बुद्ध की मजबूस्तिती विद्या, बुद्धी, वानी, वैपार और संतान के माध्यम से दनला के योग बनाएगी प्रेमियों को भी इसका बहुत लाब मिलेगा प्रेमी मन की पेक्षा बुद्धी से निरन्या लेना अधिक पसंद करेंगे दोस्तो इस समय आपको जनम कुल्ली में गुरू या बुद्ध की महांदशा या अंतरदशा चल रही है तो अक्टूबर माँ आपके लिए अत्यादी को उत्तम रहेगा दोनों ही ग्रहों की स्थिती कोचर में बहुत मजबूत बनी हुई है तो तो 26 क्टूबर को बुद्ध भी राशी प्रवरतन कर छटे भाव में प्रवेश कर जाएगा छटे भाव पर बुद्ध के मिले जूले परिनाम देखने को मिलेंगे इस समय निहाल पक्ष के साथ सबंदों में सने एम मदूरता बढ़ेगी वह आपको सैयोग करने के लिए ततपर रहेंगे 26 अक्तूबर के बाद अनावशक खर्चों के प्रतिस तरक रहें फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की वह शक्ता रहेगी इस सबदी में आप घूमने फिरने मोज मस्ती और शोंग कूरती के कारियों पर वह कर सकते हैं प्रेमीजन के साथ यात्रा करेंगे तथा प्रेमीजन पर अच्छा खासा वह करेंगे यात्रा के सबंद में भी वह हो सकता है दोस्तों आपको या वीडियो कैसी लगी किरपया लाइक शेर कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूले